हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं पालक की पनीर की सब्ज़ी। पालक पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, साग में जो कूड़ा करकट होता है, गंदगी होती है, उसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद उसे धो करके अच्छे से एक किसी बर्तन में, भगोने या फ्राई पैन में, जिसमें भी आप उबालना चाहते हैं, उसको उबालने के लिए रख देंगे। उसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसमें ऑलरेडी इतना मॉइस्चर होता है कि वो उसी पानी में उबल जाता है। अब इसको बॉईल करेंगे। अब बॉईल करने बॉईल करेंगे। अब बॉईल करने के बाद देखो हमारा ये साग अच्छे से बॉईल हो गया है और हम ये पनीर लिया है इसमें डालने के लिए। अब ये हम ठंडा कर लेंगे। इसको हम ठंडा करने के लिए छोड़ दिया था और ठंडा होने के बाद मिक्सी ग्राइंड में इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद अब इसका तड़का लगाने के लिए हमें चाहिए तीन टमाटर और अदरक, दो लहसुन, प्याज और हरी मिर्च। तो इन सब के लिए तड़का लगाने को सबसे पहले हम कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे, उसमें प्याज डालेंगे काट के। इस प्याज को क्या करेंगे, थोड़ा ट्रांसफ़र होने तक भूनेंगे, फिर उसके बाद टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद भी टमाटर को भी थोड़ा सा भून लेंगे और जो भी हमने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च जो ली थी वो सारा इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसको थोड़ी देर पकाएँगे। इसको पकाने से और इसमें थोड़ा डाल देंगे नमक। तो इसको पकाने से क्या होता है कि इसका जो कच्चापन होता है टमाटर का वो ख़त्म हो जाता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर हम इसको पका देंगे। अब पकाने के बाद इसको हम कर छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम क्या करते हैं कि ये पनीर जो हमने लिया था उसको हल्का सा भून लेंगे। इसको भूनने, भून लेंगे, थोड़ा सा ये रेड रेड हो जाए, थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन तो भून लेंगे। उसके बाद में ये हमारा हो रहा है ठंडा, जो हमने मसाला बनाने के लिए तैयार करा था छौंक लगाने को तड़का, उसको वो हो रहा है ठंडा। और जब तक हम क्या करेंगे, पनीर हमारा देखो हो चुका है ला ब्राउन। अब पनीर हमने निकाल लिया। अब इसका तड़का लगाने के लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे तेल और तेल में जीरा डालेंगे। जीरा के बाद जो हमने पेस्ट बना के तैयार करा था पीस के वो डाल देंगे। पेस्ट में थोड़ी डालेंगे लाल मिर्च और और हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो वैसा डाल सकते हैं। और इसमें डालेंगे थोड़ी हल्दी और इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। और इन सबको डालने के बाद अच्छे से कर देंगे मिक्स। और मिक्स करने के बाद जो हमने पालक पीस के तैयार करके रखा था, अब कर देंगे उसको हम इसमें ऐड। अब इसको डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद थोड़ी देर इसको बॉईल आने तक पकाएंगे। ये देखो हमारा साग कितना अच्छा है, थोड़ा गाढ़ा है और गाढ़ा होने की वजह से हम थोड़ा इसमें डाल देंगे पानी। और हींग डालूंगी मैं ऊपर से, आपको तो पता ही है मैं हमेशा हींग ऊपर से डालती हूँ। फिर उसमें हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पनीर, जो हमने पनीर लिया था वो पनीर इसमें मिक्स कर देंगे। तो पनीर डालने के बाद हमारा पालक पनीर की सब्ज़ी होने जा रही है तैयार। तो अब थोड़ी देर के लिए इसमें इसको उबलने देंगे। तो देखो ये हमारा थोड़ी थोड़ी साग में थोड़े बबल आने लगे हैं तो इसका मतलब हमारा साग जो है बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको हल्का डाल देंगे इसमें काला नमक। और काला नमक क्या है, इससे साग हो जाता है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब देखो ये हमारा साग बन के हो गया तैयार। तो अगर आपको हमारे साग की रेसिपी पसंद आई, पालक पनीर की सब्ज़ी पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आप भी खाइए, बनाइए। और इसके साथ हमने बनाई थी लच्छा रोटी, तो ये देखिए कितनी अच्छी लच्छेदार रोटी बनी है। तो अगर आपको लच्छे वाली रोटी की रेसिपी चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जा कर के यस बिल्कुल लिखिए। Thanks for watching.